हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel Study Circle 2.0। सो कैसे हैं दोस्तों आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का लेक्चर और आज हम फिर से पढ़ेंगे अपना Engineering Drawing 1st। और Engineering Drawing 1st में दोस्तों हम पढ़ रहे हैं projection of plane और projection of plane का जो है आज हमारा कौन सा कंडीशन है दोस्तों, तीसरा कंडीशन। और तीसरा कंडीशन का आज हमारा चौथा क्वेश्चन है, ठीक है। तो चौथा क्वेश्चन क्या दिया गया है, चलिए पढ़ते हैं। तो चौथा क्वेश्चन दोस्तों बेसिकली आपको अपनी स्क्रीन पर दिख गया होगा। तो क्वेश्चन क्या है, चलिए इसको पहले तो आप लोग पढ़िएगा। तो क्वेश्चन दोस्तों जो चौथा है उसमें बोला है कि एक पंचभुज समतल है, यानी एक पेंटागोनल आपका प्लेन है जिसकी साइड 4 सेंटीमीटर है, ब्रैकेट में दिया है। इसका प्रक्षेप आपको खींचना है। फिर कहा है जिसकी एक भुजा बीपी से 3 सेंटीमीटर दूरी पर लंबवत है। बहुत ही बढ़िया लाइन बोली है। इस लाइन का मतलब ये है कि आपको जो आपका जो पेंटागन है दोस्तों उसकी कंडीशन किस तरीके से लेना है, ठीक है। तो चलिए पहले तो मैं इस पॉइंट का मतलब आपको समझा देता हूँ। आप फिर से पढ़िए इस लाइन को। बोला था जिसकी एक भुजा बीपी के एक जिसकी एक भुजा बीपी से 3 सेंटीमीटर दूरी पर लंबवत है। चलिए समझते हैं, जिसकी एक भुजा बीपी से 3 सेंटीमीटर दूरी पर लंबवत है, क्या है इसका मतलब। देखिए ये होता है दोस्तों आपका एक्स वाई लाइन, ये होता है आपका एक्स वाई लाइन, ऊपर होता है वर्टिकल प्लेन, नीचे होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन। होता है कि नहीं होता है सभी को पता होगा, ठीक है। अब पेंटागन की दो कंडीशन है आपकी। पहली कंडीशन तो आप ऐसा पेंटागन बना सकते हो, ऐसे पेंटागन बना सकते हो, और दूसरी कंडीशन है आपकी कि आप पेंटागन को इस तरीके से भी बना सकते हो। ये दो कंडीशन है पेंटागन की, ठीक है। तो आप, आपको कौन सी कंडीशन इन दोनों में से लेनी है वो आपका यही पॉइंट बताएगा। तो पॉइंट में कहा था कि जो पेंटागन है उसकी एक भुजा बीपी से 3 सेंटीमीटर दूरी पर लंबवत है। तो अगर मैं यहाँ से यहाँ तक की दूरी 3 सेंटीमीटर ले लूँ तो आप ये भुजा अगर देखेंगे, ये वाली बीपी की, आ, ये जो भुजा है किसकी, पेंटागन की, तो वो बीपी के क्या है, परपेंडिकुलर है या 90 डिग्री पर है। जबकि इसमें आप देखेंगे तो कोई भी भुजा आपकी परपेंडिकुलर नहीं है, हालाँकि इसमें पैरेलल जरूर है ये वाली भुजा, ठीक है। तो आपको ये वाली कंडीशन लेनी है, यानी कि अपना जो पेंटागन आप बनाएँगे वो कुछ इस तरीके से बनाएँगे। देखिए इस तरीके से बनाएँगे और आपको जो दूरी 3 सेंटीमीटर लेनी है बीपी से वो इस कोने से ना लेकर के इस वाले कॉर्नर से लेनी है, क्योंकि जो दूरी दी है वो भुजा की दी है। कहा है कि भुजा जो है वो बीपी से 3 सेंटीमीटर दूरी पर आपकी क्या है, परपेंडिकुलर है। तो आपको जो दूरी लेनी है वो यहाँ से लेनी है, ठीक है, यहाँ इस पॉइंट से। समझ गए होंगे। तो दो कंडीशन होती हैं आपकी पेंटागन की, एक कंडीशन ये और एक कंडीशन ये। ये, ये वाली कंडीशन कब लेते, जब क्वेश्चन में कहा जाता कि जो आपका पेंटागन है उसकी जो एक भुजा है वो बीपी के पैरेलल है या 3 सेंटीमीटर दूरी पर पैरेलल है। तो जब पैरेलल कहा जाए तो आप इस तरीके से बनाएँगे, जब परपेंडिकुलर कहा जाए तो आप इस तरीके से बनाएँगे, ठीक है। तो ये इस लाइन का मतलब था जो कि I hope आपको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है।
तो क्वेश्चन इतना पढ़ लिया था हमने, पेंटागन था, भुजा चार सेंटीमीटर थी, प्रक्षेप खींचना था, इसकी एक भुजा बीपी से तीन सेंटीमीटर दूरी पर लंबवत, ये पढ़ लिया था। फिर कहा है पंचभुज एचपी से साठ डिग्री के कोण पे झुका है। समझ रहे हो, जो पेंटागन है आपका वो किससे कोण बना रहा है, एचपी से बना रहा है सिक्सटी डिग्री का। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारा क्या है ये पेंटागन है उसको हम लोग एचपी से जो ये फोर्टी, सिक्सटी डिग्री पर इंक्लाइंड है उसके पैरेलल मान लेंगे, उसके समांतर मान लेंगे। और समांतर मानने के बाद हम क्या करेंगे, उसका ट्रू शेप बनाएंगे, ठीक है। और ट्रू शेप की प्रोजेक्शन ऊपर ले जाएंगे और फिर क्या करेंगे, जो हमको व्यू दिखाई देगा उसको सिक्सटी डिग्री आगे चल के हम इंक्लाइंड कर देंगे और फिर प्रोजेक्शन नीचे ले आकर के और ट्रू शेप के प्रोजेक्शन लेफ्ट साइड से राइट साइड ले जा करके जहाँ पे कट करेंगे वहाँ पे उसका टॉप व्यू खींच देंगे, ठीक है ना। तो हमें जो ये सिक्सटी डिग्री का एंगल दिया है ये एचपी से दिया है, मतलब जो प्लेन है आपका वो एचपी से सिक्सटी डिग्री का कोण बना रहा है, ठीक है ना, समझ रहे हो। फिर आगे क्या बोला है, कहा कि यह एचपी से तीन सेंटीमीटर ऊपर तथा बीपी के तीन सेंटीमीटर सामने है, तो कोई दिक्कत नहीं है, देख लेते देख लेंगे, ठीक है। चलिए तो शुरू करा जाए दोस्तों क्वेश्चन को। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा काम होता है एक्स वाई लाइन को ड्रॉ करना। तो मैं देखिए यहाँ पे एक्स वाई लाइन ये ड्रॉ कर दिया, ये मैंने एक्स वाई लाइन ड्रॉ कर दी आपके सामने, देख लीजिए कुछ इस तरीके से ये एक्स वाई लाइन ड्रॉ कर दी मैंने। चलिए अब दिख रहा होगा, ये मैंने देखिए एक्स वाई लाइन ड्रॉ कर दी। आप कहें तो मैं इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड कर सकता हूँ, क्योंकि पिछले क्वेश्चन में हमें ये कम पड़ गई थी, बाद में हमें एक्सटेंड करनी पड़ी थी। तो ये एक्स वाई लाइन मैंने बना दी, ठीक है। अब देखिए अब ऊपर हो जाएगा आपका वर्टिकल प्लेन, ऊपर तो हो जाएगा वर्टिकल प्लेन, नीचे हो जाएगा हॉरिजॉन्टल प्लेन, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? चलिए अब क्वेश्चन में कहा था दोस्तों कि जो आपका ये पेंटागन है उसकी एक भुजा जो है वो बीपी से तीन सेंटीमीटर दूरी पर लंब है। तो ऊपर बीपी हो गया, बीपी से तीन सेंटीमीटर दूर हमें जाना है। तो बीपी से देखिए ये हम तीन सेंटीमीटर यहाँ पे दूर आ चुके हैं। देखिए बीपी से मैं तीन सेंटीमीटर दूर आ चुका हूँ। तो ये देखिए मैं यहाँ पे इसका एरो हेड बना देता हूँ पहले तो। ये देखिए मैंने इसका एरो हेड बना दिया कुछ इस तरीके से। और ये जो डिस्टेंस दी है दोस्त वो आपको दी है कितनी, तीन सेंटीमीटर। तो ये तीन सेंटीमीटर आप इस तरीके से नेमिंग कर देंगे और फिर आप जो अपना पेंटागन है दोस्तों उस पेंटागन की साइड यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। तो साइड आपको परपेंडिकुलर लेनी है तो यहाँ से हम ड्रॉ करेंगे, ये लेंगे चार सेंटीमीटर, समझ रहे हो, यहाँ से यहाँ तक ये चार सेंटीमीटर है। एक सेकंड दोस्तों, तो देखिए ये मैंने साइड यहाँ से यहाँ तक ले ली है। ये आपकी पेंटागन की एक साइड है दोस्तों जो कि तीन सेंटीमीटर दूरी पर क्या है, बीपी पर परपेंडिकुलर है, ठीक है। समझ में आ गया होगा इतना, तो कोई दिक्कत होगी नहीं यहाँ पे। चलिए अब आपको जो पेंटागन है वो बना देना है। तो पेंटागन किस तरीके से बनाएंगे, सबसे पहले 90 डिग्री का एंगल लेंगे दोनों साइड से, बिल्कुल सिंपल तरीका बताते हैं आपको। देखिए ये 90 डिग्री का एंगल लिया और आपको पता है पेंटागन का इंटरनल एंगल 108 डिग्री होता है। तो ये हम 90 डिग्री चल दिए हैं, हमें 18 डिग्री और चलना है। तो हम एमडी ढीला करके ये देखिए 18 डिग्री और चल दिए और 18 डिग्री चलने के बाद इसको हम कर दिए टाइट, और टाइट करने के बाद ये देखिए हम 4 सेंटीमीटर का ये लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर दिए, ठीक है। इसी तरीके से ऊपर भी करना है। ये देखिए अठारह डिग्री का एंगल हम लोग ले लिए। अठारह डिग्री का एंगल लेने के बाद ये देखिए हम जो है ये फोर सेंटीमीटर की लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर चुके हैं। देखिए कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो आपको इस तरीके से इसको ड्रॉ करना है। मैं थोड़ा सा इसको डार्क कर देता हूँ। देखिए मैं इसको थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से ये दिखता रहे। तो कुछ इस तरीके से। चलिए तो दोस्तों ये भी हमने ड्रॉ कर लिए, बट थोड़ा सा देखिए ये बार बार आपका ब्लर हो जाता है, तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे दोस्तों। अब मैं क्या कर सकता हूँ इसमें मुझे भी पता नहीं है, तो वीडियो भी इसमें मुझे पॉज करना पड़ जाता है, रोकना पड़ जाता है, ठीक है। और फिर मैं इसको सही करता हूँ, तभी जा कर के ये आपको अच्छे से विजुअल होता है। तो आप देख भी सकते हैं, अब बढ़िया आपको दिख रहा होगा, पहले नहीं दिख रहा था, ठीक है। तो हमने कुछ भी नहीं किया, 90 डिग्री का एंगल लेकर के हमने 18 डिग्री का और बढ़ा दिया है, ताकि अब जो हमारा ये अंदर का एंगल है वो 108 हो जाए और ये 108 हो जाए। इतना हो जाने के बाद अब आपको लेना है अपना प्रकार, कंपास लीजिए और कंपास में ये चार सेंटीमीटर की जो भुजा है वो ले लीजिए। कुछ इस तरीके से देखिए, ये चार सेंटीमीटर की जो भुजा है वो ले लो और लेने के बाद पहले एक बार इस पॉइंट पे रखो और यहाँ सामने की ओर इस तरीके से आर्क लगा दो, ठीक है। बिल्कुल हल्के हाथों से लगाइएगा क्योंकि इसको हम इरेज भी करना है, ठीक है। और फिर एक बार यहाँ रख करके यहाँ पे भी लगा दो, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं कट करेगा, तो इसने इस पॉइंट पे कट करा, इस पॉइंट पे कट करा, तो अब क्या करेंगे, इसको मिला देंगे इसके साथ। ये देखिए इसके साथ हमने मिला दिया और फिर, फिर क्या करेंगे, इसको ले लेंगे इससे और इसको इससे मिला देंगे, ठीक है। तो ये आपका पेंटागन कंप्लीट हो गया कुछ इस तरीके से। और अब इसकी नेमिंग कर देंगे, तो ए, ये बी, ये सी, ये डी एंड ये ई, ये इसकी नेमिंग हो गई। और नेमिंग करने के बाद आप एक साइड भी इसकी दिखा सकते हैं कि इसकी जो साइड है पेंटागन की वो कितनी है, ठीक है। तो ये ट्रू शेप था जो कि हमने उस प्लेन को इंक्लाइंड से पैरेलल करने पे बनाया है। पहले इंक्लाइंड था 40 डिग्री पर, लेकिन हमने उसको पैरेलल मान लिया है और फिर इसका ये जो ट्रू शेप है वो हमें मिला है, ठीक है। लेकिन अभी हम इंक्लाइंड में भी उसका जो टॉप भी होगा किस तरीके से दिखेगा वो भी बनाएंगे, ठीक है। इतना आपने कर लिया दोस्त, बस आप कुछ भी नहीं करना, जीरो पर इसको सेट कीजिए, जीरो पर इसको सेट कीजिए। सेट करने के बाद प्रोजेक्शन को ऊपर की ओर ले जाइए, तो ये प्रोजेक्शन आप ऊपर की ओर ले जाइए। देखिए मैं ले करके चला गया, इस साइड के प्रोजेक्शन भी आप ऊपर की ओर लेके चले जाइए और ये जो सी पॉइंट है इसके प्रोजेक्शन भी आप ऊपर की ओर लेके चले जाइए, ठीक है। तो लेकर के हम चले गए। अब हम चलते हैं ऊपर की ओर। अब दोस्त हम चलते हैं ऊपर की ओर और देखते हैं कि ऊपर क्या हमें करना रहेगा, ऊपर हमें क्या करना रहेगा। चलिए चलते हैं। इतना हमने कर लिया। अब दोस्तों हमसे कहा था जो प्लेन है वो एचपी से कितना सेंटीमीटर ऊपर है, तो क्वेश्चन में कहा था एचपी से कितना सेंटीमीटर ऊपर है, तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब हम तीन सेंटीमीटर ऊपर जाएंगे, तीन सेंटीमीटर ऊपर जाएंगे, वन टू थ्री। तो ये हमने तीन सेंटीमीटर ऊपर डिस्टेंस ले ली। देखिए ये कितना है, तीन सेंटीमीटर। कितना सेंटीमीटर ऊपर लिए हैं हम लोग, तीन सेंटीमीटर ऊपर हम लोग ले लिए हैं और बस अब कुछ भी नहीं करना। ये देखिए इस तरीके से ये लाइन ड्रॉ करके, इस तरीके से ये लाइन ड्रॉ करके आपको जो व्यू है उसका वो बना देना है। देखिए इस तरीके से ये लाइन ड्रॉ करके बस अब इसकी नेमिंग कर देनी है। नीचे से आप देखेंगे तो आपको ए डैश दिख जाएगा, ए डैश नहीं दिखेगा जबकि ई डैश दिख जाएगा। नीचे से देखेंगे तो डी दिखेगा, यानी बी नहीं दिखेगा तो बी डैश अंदर और डी डैश बाहर। ये सी डैश तो दिख ही जाएगा तो ये सी डैश बाहर। ठीक है, नेमिंग करना सबको आ गया होगा। और अब क्या करेंगे, बस एक फेंट लाइन ड्रॉ करेंगे आगे की ओर। देखिए ये फेंट लाइन हमने ड्रॉ करी और बस अब इसको 60 डिग्री हम इंक्लाइन कर देंगे। तो पहले मैं एक बार मेजरमेंट ले लेता हूँ कितनी है। मेरे में लगभग ये मेजरमेंट आ रही है six to two M M के करीब, सिक्सटी टू एम एम के करीब मेरी आ रही है। और फिर मुझे एंगल लेना है सिक्सटी डिग्री का, तो ये मैंने सिक्सटी डिग्री का एंगल लिया। देख लीजिए यहाँ पे ये सिक्सटी डिग्री का मैंने एंगल ले लिया। और एंगल लेने के बाद ये जो मेरी मेजरमेंट थी वो मैं खींच देता हूँ। मेजरमेंट मेरी कितनी थी एक बार मुझे फिर से भूल चुकी है। मेरी मेजरमेंट कितनी थी दोस्त, मुझे फिर से भूल चुकी है। मैं इसको थोड़ा सा फिर से देखना चाहता हूँ। ये देखिए सिक्सटी टू, चलिए सिक्सटी टू था तो सिक्सटी टू मैंने ले लिया और सिक्सटी डिग्री का एंगल ले लिया। सिक्सटी डिग्री का एंगल लेने के बाद अब मैं इसको यहाँ से खींच दूँगा। सिक्सटी टू डिग्री, सिक्सटी का एंगल लेने के बाद ये सिक्सटी टू का जो लेंथ है वो मैंने खींच दिया। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये खींचना था, इस तरीके से दोस्त कुछ खींचना था तो हमने क्या करा, इसको खींच दिया। अब इसकी नेमिंग करते हैं तो ये जो सिरा है वो ये वाला है, यानी कि ए डैश बाहर ई डैश, और ये जो है ये आपका सी डैश है तो ये सी डैश हो जाएगा। अब यहाँ पे भी एक पॉइंट है तो वो कितनी दूरी पर है, चलिए हम अब कंपास का यूज़ करते हैं और उस पॉइंट को देख लेते हैं। तो उस पॉइंट का क्या नाम है, वो है बी डैश और डी डैश। तो हमने ये डिस्टेंस ली और लेने के बाद यहाँ रखा और यहाँ पे इस तरीके से मार्क कर दिया, यानी कि वो पॉइंट रहा आपका यहाँ पे जो कि है बी डैश और बाहर डी डैश। ठीक है, ये वो पॉइंट है। बस अब कुछ भी नहीं करना, इसको करना जीरो पर सेट, और सेट करने के बाद ऊपर से जो प्रोजेक्शन है वो नीचे लेकर के आ जाइए जल्दी जल्दी। तो ये प्रोजेक्शन हम नीचे लेकर के आ चुके हैं। ये देखिए यहाँ पे हम नीचे लेकर के आ चुके हैं। एक सेकंड, थोड़ा सा जो आपके प्रोजेक्शन है वो काफ़ी छोटे पड़ चुके हैं तो उनको हमें और नीचे लेकर के आना पड़ेगा। तो हम और नीचे लेकर के आ जाएंगे। देखिए ये प्रोजेक्शन जो हैं हमारे छोटे पड़ चुके हैं तो हम इनको जो है नीचे लेकर के और आ जाएंगे। और अब क्या करेंगे, यहाँ से हम प्रोजेक्शन इस साइड ले जाएंगे, यहाँ पे कट करेगा, ये कट करेगा यहाँ पे, ये देखिए सी पॉइंट का यहाँ पे कट करेगा, ये ई पॉइंट आपका यहाँ पे कट करेगा, ये डी पॉइंट आपका यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, तो ये सब के सब प्रोजेक्शन आपने खींच लिए हैं।
देखिए एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, सारे के सारे प्रोजेक्शन हमने खींच लिए। बी पॉइंट का ये रहा और ये ए पॉइंट का है, ये सी पॉइंट का है, ये आपका ई पॉइंट का, ये डी पॉइंट का, ठीक है। तो अब ये कहीं ना कहीं कट कर रहे होंगे आपस में, तो आपको अब क्या करना है, जो नेमिंग है वो करनी है। तो नेमिंग किस तरीके से करते हैं बता भी चुके हैं। आप यहाँ से जो ए पॉइंट है ए को आगे बढ़ाइए उसी की प्रोजेक्शन लाइन पर, और ऊपर से देखिए ए कहाँ से आ रहा है, तो आपका यहाँ से आ रहा है ए, तो आपका जो नेमिंग है वो यहाँ हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से, समझ रहे हो। अब जो बी है वो यहाँ से जाएगा, तो बी ये रहा और ऊपर से बी इस लाइन पे आ रहा है, ठीक है। आप देखिएगा तो आपको पता चलेगा, ठीक है, ये बी। अब जो सी है वो यहाँ पे है और ऊपर से सी यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पे नेमिंग हो जाएगी। और जो ई है वो यहाँ से जा रहा है, ऊपर से यहाँ पे आ रहा है, देखिए ई, ई यहाँ पे आ रहा है, और जो डी है वो ये रहा, तो डी ये गया, ये गया, यहाँ पे गया, ठीक है, तो ये डी हो जाएगा। बस अब मिला दीजिए इन सभी पॉइंट्स को, आपका प्रोजेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। तो ये देखिए पहला पॉइंट, ये देखिए दूसरा, और इसके बाद ये देखिए, ये देखिए इसको मिलाया, और अब क्या करना है, इसको लेकर के इससे मिला देना है, ठीक है। और इसके बाद, इसके बाद इसको लेकर के इसके साथ मिला देना है, तो ये इसका जो टॉप व्यू रहेगा दोस्त वो कंप्लीट हो जाएगा। ये क्या है, टॉप व्यू, ये टॉप व्यू है दोस्तों, ठीक है ना। और आपका जो ऊपर बना था वो था उसका फ्रंट व्यू। ऊपर जो ये लाइन बनी थी जो कि आपकी 60 डिग्री पर इंक्लाइंड थी, ये जो 60 डिग्री पर इंक्लाइंड थी वो थी इसकी, इसकी फ्रंट व्यू, जिसको हम लोग और क्या नाम दे सकते हैं, एक नाम और दे सकते हैं जिसको हम कह सकते हैं बी टी, वर्टिकल ट्रेस, ठीक है। तो अभी ट्रेस पर मत जाना, मैंने कहा था आपसे कि मैं ट्रेस आपको एक लेक्चर में सिखा दूंगा सारे के सारे, ठीक है। तो अब मुझे एक बात आपसे छोटी सी पूछनी है, क्या मैं इस पेंटागोनल प्लेन का एक पॉइंट निकालूं यहाँ से कि जो इसकी ए ई साइड होगी क्या वो इस ए ई साइड के बराबर होगी, मुझे आप बताइए। बिल्कुल होगी, बिल्कुल होगी दोस्तों। देखिए जो ए ई साइड है वो आपकी बिल्कुल ए ई साइड के बराबर होगी, ठीक है। अब ये क्यों होगी ये आप खुद इमेजिन करना, मैंने हर एक लेक्चर में आपको इमेजिन कराया है, जैसे कल मैंने आपको कराए थे उसमें भी बताया था और आज करा रहा हूँ उसमें भी बता रहा हूँ, ठीक है। ए ई जो लाइन होगी ना या जो भुजा होगी वो इस ए ई के बराबर होगी, मतलब ये इंक्लाइन होने के पहले है, इंक्लाइन होने के बाद भी आपकी ए ई भुजा क्या होगी, ए ई के क्या होगी, बराबर होगी, ठीक है। चलिए तो ये दोस्तों चौथा क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट होता है और I hope ये क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। और अगर आपको फिर भी कहीं डाउट होता है तो आप कमेंट जरूर करेंगे। अभी हमने ये नेमिंग नहीं करी है, सिक्सटी डिग्री चलिए ये 60 डिग्री मैंने लिख दिया। अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दो पार्ट में, ठीक है, दो पार्ट में इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और ध्यान ये रखें कि प्रोजेक्शन कभी इतने डार्क ना खींचे, मैं आपको दिखाने के लिए इतने डार्क खींचता हूँ, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर में। और लेक्चर आपको पसंद आया या नहीं आया, ड्राइंग आपको समझ में आ रही है या फिर नहीं आ रही है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, ठीक है ना। चलिए तो फिर मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर में दोस्तों। Thank you and thanks for watching.